नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर बड़ी अपडेट दोस्तों ये है कि जो राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा है वो फिलहाल विराम पर है। एक मार्च तक ये यात्रा विराम पर है। आपको बताऊं तो भारत जोड़ो न्याय यात्रा इस समय राजस्थान के धौलपुर पहुंच चुकी है और दो मार्च को दोपहर दो बजे ये जो यात्रा है फिर से शुरू हो जाएगी। उसके बाद दो हफ्ते में भारत जोड़ो न्याय यात्रा खत्म भी हो जाएगी, यानी कुल मिलाकर दो हफ्ते और चलेगी भारत जोड़ो न्याय यात्रा। दोस्तों, भारत जोड़ो न्याय यात्रा से भारतीय जनता पार्टी बौखलाई हुई है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा से जुड़े तमाम वीडियोज पर पाबंदी लगाने की कोशिश की जा रही है। ईवीएम से संबंधित वीडियो बनाएंगे उस पर भी कार्रवाई हो सकती है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा से संबंधित वीडियो बनाएंगे उस पर भी तलवार लटकी हुई है, कब किस पर किस यूट्यूबर पर कार्रवाई हो जाए कोई नहीं जानता। तो दोस्तों, इस समय सत्ताधारी पार्टी साम दाम दंड भेद की नीति अपना रही है। तो दोस्तों, राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा से क्या भारतीय जनता पार्टी डर गई है? आखिर राहुल गांधी से इतना क्यों घबरा गई है बीजेपी कि उनकी यात्रा को रोकने की कोशिश की गई? याद करिए, जब ये यात्रा असम में थी तब भी रोकने की कोशिश की गई थी। कहा जा रहा है इसलिए रोकने की कोशिश की गई थी क्योंकि राहुल गांधी उन मुद्दों को उठा रहे हैं जिन मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी के लोग बोलना नहीं चाहते। दोस्तों, चार महत्वपूर्ण मुद्दे इस समय भारत जोड़ो न्याय यात्रा के द्वारा उठाए जा रहे हैं। पहला तो है जातिगत जनगणना का मुद्दा, दूसरा है जीएसटी से किस तरीके से लोगों को आ, नुकसान पहुंचाया जा रहा है, बेरोजगारी, पेपर लीक, साथ ही साथ गरीबी। ये चार बड़े मुद्दे इस समय राहुल गांधी उठा रहे हैं। दोस्तों, राहुल गांधी इस समय नरेंद्र मोदी सरकार और आरएसएस पर तीखा हमला बोल रहे हैं। चाहे वो देश में रहें चाहे विदेश में रहें, राहुल गांधी लगातार भारतीय जनता पार्टी को एक्सपोज करने का काम कर रहे हैं। जातिगत जनगणना किसी भी बीजेपी शासित राज्य में क्यों नहीं हो रही, ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लोग जातिगत जनगणना कराने से परहेज कर रहे हैं, ऐसा आरोप लग रहा है राहुल गांधी के द्वारा। और राहुल गांधी कह रहे हैं कि भले ही प्रधानमंत्री ओबीसी हो, लेकिन ये जो प्रधानमंत्री है वो ओबीसी विरोधी है, वो पिछड़ा विरोधी है, वो जातिगत जनगणना विरोधी है। इधर राहुल गांधी ने जीएसटी को लेकर लोगों को काफी जागरूक किया। उनका कहना है कि जीएसटी का पैसा बड़े-बड़े उद्योगपतियों की जेब में जा रहा है, उस पैसे से अदानी जैसे उद्योगपतियों के कर्जे माफ हो रहे हैं, वहीं गरीबों को कर्ज के लिए, किसानों को कर्ज के लिए सड़कों पर घसीटा जा रहा है। दोस्तों, आप देख ही रहे हैं देश के हालात, किसान किस तरीके से आंदोलन कर रहा है, लेकिन किसानों की फिलहाल सरकार सुनने को तैयार नहीं है। राहुल गांधी ने कहा कि मोदी ने देश में ऐसा माहौल बनाया है कि जेल में कोई अमीर नहीं है, जेल सिर्फ गरीबों के लिए है, गरीबों के साथ 24 घंटे अन्याय हो रहा है। वहीं राहुल गांधी बेरोजगारों से भी अपनी यात्रा के दौरान बात करते हुए नजर आ रहे हैं। राहुल गांधी पेपर लीक का मुद्दा भी उठा रहे हैं और जैसे ही राहुल गांधी ने इस मुद्दे को उठाया, पेपर लीक, बेरोजगारी का मुद्दा, उनसे युवा लगातार जुड़ते चले गए। जी हां दोस्तों, जहां जहां से ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा गुजरी, वहां वहां से लोग जो युवा थे खासतौर से, वो राहुल के साथ जुड़ते चले गए। तो दोस्तों 2024 का चुनाव विपक्ष जो है गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, जीएसटी जैसे मुद्दे पर चुनाव लड़ना चाहता है, लेकिन सत्ताधारी पार्टी मंदिर मस्जिद के ऊपर वोट मांग रही है। मंदिर मस्जिद करके यहां पर वोट मांगने की कोशिश की जा रही है। राम मंदिर की तस्वीर दिखाई जा रही है कि हमने तो राम मंदिर बना दिया। दोस्तों, कई लोग तो ये कह रहे हैं कि अब जो नरेंद्र मोदी जी हैं वो इस समय विष्णु के अवतार हैं। हो सकता है आने वाले दिनों में उनका भी कोई मंदिर बन जाए, मूर्ति बन जाए, लोग पूजा करना शुरू कर दें। दोस्तों, लोगों को आंखें खोलनी पड़ेगी, देखना पड़ेगा आसपास आपका कितना पर्सनल, आपका कितना डेवलपमेंट हुआ। ये जो चुनाव है बेहद महत्वपूर्ण चुनाव है, इस चुनाव को हल्के में नहीं ले सकते। और कई लोग कह रहे हैं, खड़गे जैसे तमाम नेता आप कहने लगे हैं कि ये आखिरी चुनाव है, इसके बाद देश में कोई चुनाव नहीं होगा, उसके बाद देश में तानाशाही आ जाएगी। तमाम बड़े नेता इस तरह की बयानबाजी भी कर रहे हैं। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कोशिश की बहुत ज्यादा रोकने की, परेशान करने की, लेकिन राहुल गांधी लगातार सर पर दौड़ रहे हैं। फिलहाल दोस्तों आपको बताऊं तो राहुल गांधी इस समय लंदन में है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में लेक्चर दे रहे हैं और वहां से भी बीजेपी आरएसएस पर हमला बोल रहे हैं। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय संविधान।